Hello Dosto, क्या आप लोगों को भी मेरी तरह लग रहा है कि काश आपने भी सेविंग की होती या आपने भी कहीं Investment किया होता तो आज इस लॉकडाउन के टाइम में या कोरोना के टाइम में आपको इतनी ज़्यादा परेशानी नहीं होती, है ना? आज हमारी परेशानियों की सबसे बड़ी वजह यही है कि हमारे पास कोई सेविंग नहीं है या हमने कहीं अच्छी तरह से Investment नहीं किया हुआ। क्या आप Warren Buffett को जानते हैं? ऑफकोर्स जानते होंगे, लेकिन आप ये नहीं जानते होंगे कि उन्होंने अपनी अधिकतर संपत्ति को ऑलरेडी चैरिटी कर दिया है। कैसे किया उन्होंने? उन्होंने ऐसा किया है Investment कर करके और खर्चों को कंट्रोल कर करके। आपको यह बात जानकर ताज्जुब होगा कि उन्होंने अपना पहला शेयर 11 साल की उम्र में ही खरीद लिया था। और आपको पता है बचपन से ही उन्हें पैसे कमाने का बहुत शौक था। सिर्फ 15 साल की उम्र में उन्होंने अखबार बेच बेच के पाँच हजार डॉलर इकट्ठे कर लिए थे, जिसको उन्होंने इन्वेस्ट करके कॉलेज शुरू होने से पहले ही काफी अच्छे पैसे इकट्ठे कर लिए थे। और उसी टाइम उनको यह पता चल गया था कि पैसे सिर्फ Investment से ही कमाए जा सकते हैं। यहाँ तक कि वो कॉलेज भी नहीं जाना चाहते थे, वो डायरेक्टली Investment में जाना चाहते थे। लेकिन उनके पेरेंट्स चाहते थे कि वो कॉलेज जाए और पढ़ाई करे, इसलिए वो कॉलेज गए, अदरवाइज वो कॉलेज भी नहीं जाते। और इसी सोच ने और इसी जुनून ने Warren Buffett को आज दुनिया का बहुत बड़ा नाम बना दिया है। तो आज हम इसी बारे में बात करने वाले हैं। आज मैं आपको Warren Buffett के दिए हुए 10 जादुई मंत्रों के बारे में बताऊंगा, जिसको अप्लाई करके आप आज से ही पैसे कमाना चालू कर सकते हैं और अपने सपने पूरे करके एक अमीर आदमी बन सकते हैं। मैं कुमार सौरभ, आप लोगों का थॉट Curator. इस video को अंत तक देखना। इस video के अंत में मैं Warren Buffett और बिल गेट्स से जुड़ी एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी बताऊंगा, जिसको सुन के आपको बहुत मजा आएगा और आपको काफी कुछ सीखने को भी मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं या अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके सब्सक्राइब कर लें। आपको इस चैनल पर बहुत ही अच्छी अच्छी इंफॉर्मेटिव और Motivational वीडियोस देखने को मिलेगी। तो अभी जाकर के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कर दो और बेल के आइकन को प्रेस कर देना। हो सकता है video में आप इतना खो जाएं कि आप सब्सक्राइब करना बाद में भूल जाएं, इसलिए अभी कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। Warren Buffett का पहला मंत्र है री इन्वेस्ट योर प्रॉफिट। हम जैसे ही पैसे कमाना शुरू करते हैं, हम ये सोचते हैं कि इसको कैसे खर्च कर दे, ये भी खरीद ले, वो भी खरीद ले, बाइक खरीद ले, घर खरीद ले, टीवी खरीद ले, कपड़े खरीद ले, ये सारी चीजें। लेकिन Warren Buffett को ये बहुत पहले ही समझ में आ गया था कि असली पैसे वो Investment से ही कमा सकते हैं। और आपको पता है कि कंपाउंड इंटरेस्ट के पावर को वो बहुत जल्दी समझ गए थे। कंपाउंड इंटरेस्ट का मतलब होता है इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट। आपको ये बात मैं एक एग्जांपल से समझाता हूं। सपोज कीजिए आपने 100 रुपए कहीं इन्वेस्ट किए, 10% का आपको इंटरेस्ट रेट मिलने वाला है। आप उस 100 रुपए से कितने रुपए बनाएंगे? आप उस 100 रुपए से 110 रुपए बनाएंगे एक महीने में। लेकिन आपने उस 110 रुपए को दोबारा इन्वेस्ट कर दिया तो आप उससे भी ज्यादा कमाएंगे, क्योंकि आप 100 रुपए तो प्रॉफिट कमाएंगे ही कमाएंगे, उस इंटरेस्ट पे जो कि 10 रुपए है उस पे भी प्रॉफिट कमाएंगे। तो इस तरीके से ये बढ़ते बढ़ते बहुत ज्यादा हो जाएगा। तो ये है पावर ऑफ कंपाउंड इंटरेस्ट, जिसको Warren Buffett बहुत जल्दी समझ गए थे। और आप भी जितनी जल्दी समझ जाए उतना आपके लिए अच्छा है। दूसरा मंत्र है be willing to be different. आपको अपनी एक अलग सोच डेवलप करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि किसी ने आपको कुछ कह दिया और आपने उसको मान लिया। हो सकता है कोई पहले फेल हुआ हो और वो आपको कहता है कि ये मत करो और आप वो नहीं करते, इससे आपका नुकसान हो जाता है।
आपको अपनी सोच डेवलप करनी पड़ेगी, आपको अपनी स्ट्रेटेजी बनानी पड़ेगी। आपको पता है बेंजामिन ग्राहम, जिनको फादर ऑफ वैल्यू investing कहा जाता है, उन्होंने कहा था अगर आप investor हैं तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि दूसरे आपके डिसीजंस के बारे में क्या सोचते हैं, लेकिन इससे जरूर फर्क पड़ता है कि आपने जो डिसीजन लिया है उसके पीछे आपके लॉजिक्स, एनालिसिस और फैक्ट्स कितने सही हैं और आपको उससे कितना प्रॉफिट होने वाला है। इसलिए आपको अपनी सोच डेवलप करनी पड़ेगी। सुनिए सबकी, लेकिन कीजिए अपनी, लेकिन सारी एनालिसिस और फैक्ट्स समझने के बाद। तीसरा मंत्र, take decision as soon as possible. आपको डिसीजन जल्दी से जल्दी लेना होगा। आपको जो भी इंफॉर्मेशन गैदर करनी है आपको वो जल्दी से जल्दी लेनी होगी। आपको जो भी एनालिसिस करना है उसको भी जल्दी से जल्दी करना पड़ेगा। अगर आपको किसी से सलाह लेनी है तो वो भी आपको जल्दी से जल्दी लेना होगा, क्योंकि आप जितना सोचते रहेंगे आप उतना ही सोचते ही रह जाएंगे और आप इस तरीके से बहुत सारे मौके गंवा देंगे। इसलिए आपको जल्दी से जल्दी डिसीजन लेने होंगे ताकि आप अच्छे से अच्छे मौके को ग्रैब कर सके। चौथा मंत्र, understand the deal before signing it. अब बात यह है कि आपको डिसीजन तो जल्दी लेना है, लेकिन डिसीजन जल्दी लेने के चक्कर में गलत डिसीजन मत ले लीजिएगा। तो कोई भी डॉक्यूमेंट, कोई भी एग्रीमेंट, कोई भी investment करने से पहले उससे जुड़े हुए सभी फायदे और नुकसानों के बारे में आपको अच्छे से पढ़ना है। ऐसा नहीं कि अपने जल्दी के चक्कर में किसी भी डॉक्यूमेंट में साइन कर दिया बिना उसको पढ़े। तो आप ये ध्यान रखिए कि पछताने से अच्छा है आप पहले से ही थोड़ा सतर्क हो जाएं। इंग्लिश में एक कहावत है, precaution is better than to be cure. पांचवा मंत्र, कंट्रोल योर स्मॉल एक्सपेंसेस। अगर आप ये सोचते हैं कि अपने बड़े-बड़े खर्चों को कंट्रोल करके आप अमीर बन जाएंगे, आप अपने सपने पूरे कर लेंगे, तो आप बिल्कुल गलत हैं। आपको पता भी नहीं चलेगा कि कब ये छोटे-छोटे खर्चे मिलके बहुत बड़े खर्चों में तब्दील हो गए हैं। इसलिए आपको छोटे-छोटे खर्चे को कंट्रोल करना होगा। जब तक बहुत ज़्यादा जरूरी ना हो खर्च ना करें, उस पैसे को बचाएं और उसको इन्वेस्ट करें ताकि आप उससे और इनकम जनरेट कर सके। जिस तरह बूंद-बूंद से घड़ा भरता है, उसी तरह बूंद-बूंद से घड़ा खाली भी होता है। तो ये हमेशा याद रखिएगा। छठा मंत्र, कंट्रोल योर लोन्स। आपको लोन्स और क्रेडिट कार्ड के यूज से बचना होगा। ये आपको कभी भी अमीर नहीं बनने देगी और ये आपको कर्जों पे जिंदगी जीने के लिए मजबूर कर देगी। पहले तो आपको लगेगा कि ये कर्जे आप आसानी से चुका दोगे, लेकिन धीरे-धीरे आप उन कर्जों के बोझ के तले दब जाओगे। मैं ऐसे बहुत से लोगों को जानता हूं जिन्होंने पहले तो कर्जे ले लिए लेकिन आज बहुत परेशान हैं। लेकिन आप ऐसी गलती मत करना, जब तक बहुत ज्यादा जरूरी ना हो कोई भी लोन मत लेना या क्रेडिट कार्ड यूज मत करना। सातवां मंत्र, बी कंसिस्टेंट बी परसिस्टेंट। आप जो भी कर रहे हैं आपको उसको कंटिन्यूअस करना होगा लंबे समय तक। ऐसा नहीं कि आपने कुछ काम शुरू किया और थोड़े टाइम के बाद उसको छोड़ दिया, तब तो आप किसी भी चीज में सक्सेसफुल नहीं हो सकते हैं, चाहे वो investment हो चाहे कोई भी बिजनेस हो। आपको लंबे समय तक सेम काम को करना होगा। ऐसा नहीं कि कुछ टाइम ये किया कुछ टाइम वो किया, इस तरीके से बिल्कुल नहीं चलेगा। किसी भी शुरू किए हुए काम को अधूरे में मत छोड़िएगा जब तक बहुत ज्यादा जरूरी ना हो। और अगर आप किसी मजबूरी की वजह से वो काम अधूरा छोड़ते भी हैं तो आपको ये कोशिश करनी होगी कि जल्दी से जल्दी आप उस काम पे वापस आए। आठवां मंत्र, स्टॉप इंक्रीजिंग योर लॉसेज। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि किसी investment में आपको लॉस हो रहा है तो हाथ पे हाथ रख के मत बैठिए, जल्दी से जल्दी उसके बारे में सोचिए और उसको रिजॉल्व कर दीजिए। अगर आप हाथ पे हाथ रख के बैठे रहेंगे तो हमेशा बैठे ही रह जाएंगे और आपको और ज़्यादा नुकसान होगा।
बहुत सारे इन्वेस्टर ऐसा ही करते हैं, वो सोचते हैं कि अब फायदा होगा, अब फायदा होगा, अब फायदा होगा, अब मार्केट ऊपर जाएगा, लेकिन बैठे-बैठे उनका ज़्यादा नुकसान ही होता है, फायदा नहीं। लेकिन अब आप ये सोच रहे होंगे कि हर investment पे फायदा और नुकसान के चांसेस तो होते ही हैं। जी हाँ, बिल्कुल। तो आपको अब ये कैसे पता चलेगा कि कब उस investment से बाहर निकलना है? उसके लिए आपको एक बॉटम लिमिट सेट करनी पड़ेगी, जिसके रीच करते ही आपको अपने investment को रिजॉल्व कर देना है, उसको खत्म कर देना है, उसको बेच देना है। मेरे एक दोस्त की भी यही बुरी आदत है, उसने शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर दिया है, उसको लॉस होता है, लेकिन वो इंतजार करता रहता है कब वो उसके ऊपर जाएगा, कब उसने जितने पैसे खर्च किए थे उसके ऊपर पहुंचेगा तब वो बेचेगा, और इस चक्कर में वो और ज्यादा नुकसान कर बैठ रहा है। लेकिन आप ऐसा मत कीजिएगा, आपको ये समझना होगा कि जो लॉस होना था वो तो हो चुका, अब जो पैसे बचे हुए हैं उनको बचाएं और कहीं और इन्वेस्ट करें जहां से आपको प्रॉफिट के चांसेस ज्यादा हों। जितने पैसे बच सकते हैं कम से कम उतने तो बचाएं। नौवां मंत्र, calculate the risk before any investment. किसी भी investment से पहले आपको उससे जुड़े हुए फायदे और नुकसानों के बारे में जानना होगा कि उससे कितना फायदा होने वाला है, उससे कितना नुकसान होगा, क्योंकि हर एक इंसान की नुकसान सहने की क्षमता अलग-अलग होती है। अगर आपको ऐसा लगता है कि किसी investment में आपको नुकसान हो सकता है तो उस investment से दूर हट जाइए और किसी और investment के बारे में सोचिए। कभी किसी और के एक्सपीरियंसेस से डिसीजन मत लीजिएगा, क्योंकि आप ही जानते हैं कि आप कितना रिस्क ले सकते हैं। दसवां मंत्र, understand the value of your own success. हर इंसान की सफल होने की डेफिनेशन अलग-अलग होती है। Warren Buffett की सफलताओं को आप डॉलर से काउंट नहीं कर सकते, क्योंकि उन्होंने तो अपनी अधिकतर संपत्ति पहले से ही चैरिटी में दान कर दी है। आपको ये समझना होगा कि आपकी खुशी किसमें है। आप जिससे प्यार पाना चाहते हो उनमें से कितने लोग हैं जो असल में आपको प्यार करते हैं, और इसी बात से इस बात का अंदाजा लगाया जा सकता है कि आप कितने सफल हो। दुनिया भर के पैसे कमाने के बाद भी हम उस इंसान को सफल नहीं मान सकते जिसके पास कोई प्यार करने वाला नहीं है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपनी सफलताओं की डेफिनेशन सही से सेट करें और खुश रहें। तो ये थे Warren Buffett के वो 10 जादुई मंत्र जिसको फॉलो करके आप एक सफल इन्वेस्टर के साथ-साथ एक सफल इंसान भी बन सकते हैं और आज से ही पैसे कमाना चालू कर सकते हैं और खुश रह सकते हैं। अब अंत में मैंने जैसा आपसे प्रॉमिस किया था, Warren Buffett और बिल गेट्स से जुड़ी हुई एक रियल लाइफ स्टोरी। 2010 में Warren Buffett and Bill Gates एक साथ एक बिजनेस ट्रिप पे चाइना गए। दोपहर का टाइम था, उनको भूख लगी। अब वो दोनों मैकडी में चले गए, लाइन में लगे। अब उनका नंबर आया। सेल्स गर्ल ने उनको उनका ऑर्डर दिया। तभी बिल गेट्स ने पेमेंट करने के लिए अपने जेब में हाथ डाला तो Warren Buffett ने उनको रोक दिया और कहा, आज की ट्रीट मेरी तरफ से है। तब उन्होंने अपनी जेब से 2 कूपन निकाले और सेल्स गर्ल को दे दिए। वो कूपन्स वो अमेरिका से ही लेकर के आए थे। इससे ये नहीं पता चलता कि वो कंजूस हैं, इससे ये पता चलता है कि वो जानते हैं कि पैसे कैसे बचाए जा सकते हैं। आपको भी उन्हीं की तरह जहां मौका मिले पैसे बचाने और उसको इन्वेस्ट करने के बारे में सोचना चाहिए और यही करके आप एक सफल इन्वेस्टर और एक सफल व्यक्ति बन सकते हैं। अगर आपने भी रिसेंटली कोई investment की है तो उसके बारे में हमें comment box में लिख के बताइए। और अगर ये video आपको पसंद आई तो इसको लाइक जरूर कीजिए और अपने दोस्तों और फैमिली मेंबर के साथ इसको शेयर कीजिए। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस करना मत भूलना ताकि आने वाली सभी video सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अभी के लिए bye bye, stay happy, stay safe, stay motivated, bye bye.